दिल्ली में महौल बनाने उत्रे पियम मोदी आज रामलीला मैदान में बीजेपी के साथों उम्मीरवारों के लिए करेंगे मेगा रहनी दिन्दी के लावा हर्याड़ा में पीयम मोदी की दो रेलिया हर्याड़ा के पतेहबाद और कुरुशेत्र में करेंगे जनसभा को संबोध है अमिशन भोपाल पर अमिशा साधवी प्रग्या ठाकुर के लिए करेंगे रोड शो प्रग्या के लिए भागेंगे वोट अमिशा आज जारखन में करेंगे दो रेलिया धनबाद और जमशेदपुर में करेंगे जनसभा को संबोधित मद्यप्रदेश में राहूल की तीन जनसभाएं भिंड, मुरेना और गौलियन में करेंगे रेलिया सीम कबला, जोतिरादेत सिंधिया भी रहेंगे मोटू आज दिल्ली के दंगल में रहेंगी प्रियंका, नौर्थ इस्ट और साउथ दिल्ली में भी करेंगी रोड शो, कॉग्रेस कत्याशियों के लिए करेंगी प्रचार आज गोरकपूर और वारण असी दोरे पर सीम योगी बूस्तर ये कारेकरताओं को करेंगे संबोधित आजमगण में गठबंदन की संयुक्त रैली अखलेश के लिए वोट मागेंगी ब्येस्पी सुप्रीमो मायवती भवाल के सियासी जंग में आज दिग विजे के समर्थन में साध्वों का रोच चोग कल 7000 साध्वों ने की थी दिग विजे की जीत के लिए पुझा रिए चिनाव चिनावायोग ने पीम मोदी के एक बार फिर से दी क्लीन चित पूर्व पीम राजीव गांधी को बताया था भश्टा चारी सुप्रीम कोर्ट कहुंची कॉंग्रेस लोकसमा चिनाव में दुरियोधन की एंट्री प्रियंका गांधी ने पीएम मोदी से की दुरियोधन की तुर्णा सुष्मा का पलटवार कौन किसको सुना रहा है बंगार के मेदिनी पूर में शाहने मंच से लगाए जैश्प्री राम के नारे कहा दीदी आप से जोबन परता है कर लो अरुन जेटली ने कॉंग्रेस पर कसा तन जिकाहा रोते हुए बच्चे की तहां बरताव ना करे कॉंग्रेस बार बार आचास सहिता उलंगन की ही रट लगा रखी है भदोई में गटफंदन की सहिंत रैली बीजेपी पर जम कर साधा निशाना पाँच चरणों के बाद बीजेपी के होशोड़े राजीपुर में डिप्टी सीम केश्य प्रसाद मौरे ने जलसभा को किया संबोधित विपक्षी दलों पर जम कर किया हमला ततापगण में अनुप्रिया पटेल ने चिनावी रैली को संबोधित किया बीजेपी प्रत्याशी के समर्थन में मांगे वोट प्रयाग राज में कॉंग्रस नेता संजे निरुपम का बयान मोदी लेहर का हो चुका है अन्त कॉंग्रस की जीत पक्की मुरादाबाद में स्पी विधाएक से मांगी गई दसलाकी रंगदारी पुलिस ने मामला किया दर्ज जांच में जुटी मेरच में महिलाओं के खिलाफ बढ़ रहे अपरात पर प्रदर्शन महिलाओं का आरोप योगी की पुलिस बेटियों के सुरुक्षा करने में नाका एक बार फिर मुंबई से जुड़ेगा जुलि ग्रांट एरपोर्ट आज से शिरू होगी नई हवाई सेवा लोगों ने जताई खुशी मांगंगोत्री यमनोत्री धाम के खुले कपाट अब जल्द दर्शन देंगे बाबा बद्री और केदार नाथ आत्रा सुरक्षा पर सुरक्षा की लिहाज से फुड़िस बेनाथ देहरादूर में 108 अम्बुलेंस सेवा कर्णचारियों का प्रदर्शन जारी समान वेतन और समायोजन की कर रहे हैं मांग लक्सन में मजिस्ट्रेट की कारवाई से व्यापारियों में हरकम भारी मात्रा में पॉलिफिन बैक बरामत व्यापारियों का अकाटा चालान हरिद्वार के आचारे कुलम में सीबी एसी के छात्रों का जलवा 14 छात्र छात्राओं ने 95 प्रतिशत अंक प्राप्त किये बाबाराम देव ने दी बढ़ाई है आई पिल के ले ओफ मुकाबले में मुंबई ने चेन्नाई को छे विकेट से हराया फाइनल में बनाई जगे